हेलो फ्रेंड्स, om shanti. मैं हूँ श्रद्धा, आपके लिए लेकर आई हूँ एक नई इंस्पिरेशनल motivational stories जिसका नाम है नीम के पत्ते। दोस्तों, आप लोगों ने अगर मेरी कहानियाँ अच्छी लग रही हो तो प्लीज़ इसे लाइक करें, शेयर करें और सब्सक्राइब करें। दूसरों को शेयर करें ताकि वो लोग भी इन स्टोरीज़ का फ़ायदा उठा सकें और अपनी लाइफ की प्रॉब्लम्स को सॉर्ट कर सकें। आप इन कहानियों को पढ़ भी सकते हैं जिसकी लिंक मैंने मेरे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दी हुई है, और आप चाहें तो मेरे फेसबुक पेज पर भी जा सकते हैं जिसका जो लिंक है वो है इंस्पिरेशनल स्टोरी श्रद्धा, और यूट्यूब पे भी Inspirational Stories के नाम से मेरा चैनल बना हुआ है। आज की जो हमारी कहानी है वो एक महात्मा के ऊपर है और दो व्यक्तियों के ऊपर है कि दो व्यक्ति कैसे अपनी परेशानी को लेकर के जाते हैं और जो महात्मा जी रहते हैं वो किस प्रकार से उन उनकी समस्या का समाधान करते हैं। तो चलिए शुरुआत करते हैं आज की कहानी की। इसमें बताया है, एक महात्मा एक गांव से थोड़ी दूर एक शांत इलाके में अपनी कुटिया में अपने एक नौकर के साथ रहते थे। वह शहर और गांव में काफ़ी चर्चित भी थे। दूर शहर और गांव से लोग उनके पास अपनी समस्या लेकर आते और वे खुशी खुशी लोगों की समस्या का हल कर देते थे। एक दिन कुछ ऐसा ही हुआ। दूर शहर शहर से दो हट्टे कट्टे नौजवान उनके पास अपनी समस्या लेकर आए। महात्मा ने देखा कि काफ़ी मायूस दिख रहे हैं। महात्मा जी ने अंदर आदर के साथ उन्हें अंदर आने को कहा और चारपाई पर बैठाकर उनकी समस्या सुनी। अब पहला नौजवान जो था उसने बोला, महात्मा जी, हमने सुना है आप हर समस्या का समाधान जानते हैं। जो कोई भी आपके पास अपनी समस्या लेकर आता है वो कभी खाली हाथ नहीं जाता। हम भी आपसे कुछ ऐसी ही उम्मीद लेकर आए हैं। तुम निश्चिंत होकर मुझे अपनी समस्या बताओ। महात्मा ने विनम्रता के साथ बोला, महात्मा जी, दूसरा नौजवान जो था, बात ऐसी है, हम लोग इस शहर में नए आए हैं। जहाँ हमारा घर है वहाँ के इलाके में बहुत दहशत का माहौल है। वहाँ आवारा लोगों का बसेरा है। सड़कों पर गुजरते हुए लोगों से बदतमीज़ी की जाती है, आते जाते लोगों को गालियाँ दी जाती है। कुछ दबंग लोग शराब पीकर सड़क किनारे खड़े हो जाते हैं और सामने से गुजरते कुछ लोगों हुए लोगों के साथ बदसलूकी करते रहते हैं। वो ना सिर्फ उन्हें गालियाँ देते हैं बल्कि नशे में उनके साथ हाथापाई तक उतर जाते हैं। अब पहला नौजवान बोला, हम परेशान हो गए हैं, भला ऐसे समाज में कौन रहना चाहेगा, आप ही बताइए। दोनों नौजवानों की बात सुनकर महात्मा जी चारपाई से उठे और ये बड़बड़ाते हुए, ये समस्या बहुत गंभीर है, कुटिया के बाहर चल दिए। नौजवान ने बाहर जाकर देखा, वो शांत खड़े अपनी कुटिया के सामने वाली सड़क को देख रहे थे। अग, अगले ही पल वो मुड़कर दोनों नौजवानों से बोले, बेटा एक काम करो। महात्मा दूर इशारा करते हुए बोले, ये सड़क देखो, जहाँ ये सड़क मुड़ती है ना, वहीं सामने एक नीम का पेड़ है, जरा मेरे लिए वहाँ से कुछ नीम के पत्ते तोड़ लाओ। ज़रूर महात्मा जी, जैसा आप कहें, कहकर दोनों नौजवान ने कदम बढ़ा दिए, परंतु महात्मा उन्हें रोकते हुए बोले, ठहरो बेटा, जाने के पहले मैं तुम्हें बता दूं, रास्ते में कई आवारा कुत्ते हैं जो तुम्हें अपना शिकार बना सकते हैं। वह बहुत खूंखार हैं, तुम्हारी जान भी जा सकती है। क्या तुम वो पत्ते ला पाओगे? नौजवानों ने एक दूसरे को देखा और उन उनके चेहरे के हाव भाव देखकर महात्मा समझ गए कि वह डरे हुए लग रहे थे, परंतु वह जाने के लिए तैयार थे। दोनों नौजवान उस सड़क पार चले गए। वो सड़क पर से गुजरे। रास्ते में उन्हें काफ़ी आवारा कुत्ते सड़क किनारे बैठे मिले। उन्होंने कोशिश करी वे उन्हें पार कर जाए, परंतु यह करना आसान नहीं था। जैसे ही वो एक कुत्ते के करीब से गुजरे, कुत्ते ने उन्हें काट खाने वाली भूखी नज़रों से घूरा। वो कोशिश करते उन्हें पार करने की, परंतु यह करना जान जोखिम में डालने के बराबर था। काफ़ी देर इंतज़ार करने के बाद जब वो लौटे तो महात्मा ने देखा उनके हाथ खाली थे और वह काफ़ी डरे हुए थे। वो महात्मा के करीब आए और बोले, हमें माफ़ कर दीजिए। पहला नौजवान बोला, ये रास्ता बहुत खतरनाक है, रास्ते में बहुत खूंखार कुत्ते हैं, हम ये काम नहीं कर पाएंगे। दूसरा बोला, हमने दो चार कुत्तों को झेल लिया, परंतु आगे जाने पर कुत्तों ने हम पर हमला कर दिया। हम जैसे तैसे करके अपनी जान बचाकर वापस आए हैं। महात्मा बोले बिना ही कुछ कुटिया के अंदर चले गए और अपने नौकर के साथ लेकर बाहर आए। उन्होंने नौकर से वो पत्ते तोड़ने के लिए कहा। नौकर उसी सड़क से गया, वह कुत्तों के बीच से गुजरा, परंतु जब काफ़ी देर के बाद दोनों नौजवानों ने नौकर को सड़क से वापस अपनी ओर आते देखा, तब उनके हाथ में नीम के पत्तों से भरे हुए थे। यह देखकर दोनों नौजवान भौचक्के रह गए। महात्मा बोले, बेटा ये मेरा नौकर है, ये अंधा है, हालांकि ये देख नहीं सकता, परंतु कौन सी चीज़ कहाँ पर है इसे पूरा ज्ञान है। ये रोज़ मुझे नीम के पत्ते लाकर देता है और जानते हो क्यों इसे आवारा कुत्ते नहीं काटते? क्योंकि ये उनकी तरफ ज़रा भी ध्यान नहीं देता या सिर्फ अपना काम से काम रखता है। महात्मा आगे बोले, जीवन में एक बात हमेशा याद रखना बेटा, जिस व्यर्थ की चीज़ पर तुम सबसे ज़्यादा ध्यान दोगे ना, वो चीज़ तुम्हें उतनी ही काटेगी। इसीलिए अच्छा होगा तुम अपना ध्यान अपने लक्ष्य पर रखो।
यह सुनकर दोनों नौजवान महात्मा के आगे नतमस्तक हो गए। अब उन्हें एक सीख मिली थी, जिसे वो जीवन भर याद रखने वाले थे। तो दोस्तों, इन दो नौजवानों की तरह हम भी अपने जीवन में कुछ ऐसा ही अनुभव करते हैं। हमारा जीवन भी खूंखार मोड़ों से भरा हुआ है, परेशानियों से भरा हुआ है। ना जाने कौन से मोड़ पर मौत हमें गले लगा ले, परंतु यह सिर्फ हम पर निर्भर करता है कि हम उन नौजवानों की तरह डर कर वापस लौट जाते हैं या उस नौकर की तरह धैर्य और हिम्मत से आगे कदम बढ़ाते हैं और अपना लक्ष्य हासिल करते हैं। अगर आप इधर उधर देखते रहेंगे तो दुनिया आपको हर तरफ से रोकने की कोशिश करेगी, लेकिन आप अगर अपने लक्ष्य पर केंद्रित करेंगे कि मुझे इस चीज़ को पाना है तो आपको किसी की बात सुनाई ही नहीं देगी। जैसे आपने सुना होगा, अगर कोई पहले से ही बोल दे कि इस बार का एग्ज़ाम पेपर जो है बहुत ज़्यादा टफ सेट हुआ है, तो बच्चों के मन में वो बात बैठ जाती है कि हम तो इस एग्ज़ाम को पार ही नहीं कर पाएंगे क्योंकि पेपर टफ है। लेकिन जो व्यक्ति इस, इसकी इन सब बातों पे ध्यान नहीं दे रहा है, जिसे इन सब से कोई मतलब नहीं है, जिसने सुना ही नहीं, तो उसके लिए वो एग्ज़ाम पेपर टफ नहीं होगा, ईज़ी हो जाएगा। ऐसे ही ये सिर्फ बच्चों के लिए या उनके एग्ज़ाम के लिए नहीं है, ये हम हर हर एक व्यक्ति की लाइफ के लिए है कि हम हर परेशानी को बड़ा बना लेते हैं, उसको बड़ा समझने लग जाते हैं। आसपास के लोगों को, परिवार की कुछ समस्याओं को हम बहुत बड़ी नज़रों से देखने लग जाते हैं। इसीलिए जो सफलता का रास्ता है वो हमको छोटा दिखाई देने लग जाता है। इसीलिए अगर आप अपने लक्ष्य पर केंद्र बनाकर रखेंगे तो आपको ये बाकी सब चीज़ें बड़ी नहीं छोटी नज़र आएगी। यही मेरी आज की कहानी की सीख थी। om shanti.